दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों आज हम इस वीडियो में Henry Louis Vivian Derozio के एक बहुत important poem To India My Native Land के ऊपर दोस्तों बात करेंगे। लाइन बाय लाइन आज हम इस पोएम को देखेंगे, समझेंगे। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन को प्रेस करके और क्वेश्चन को क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। दोस्तों इस पोएम में पोएट ने बेसिकली इंडिया का वो दौर बताया है जब इंडिया पूरा द-, अ, विश्व में प्रसिद्ध था। ये बिफोर इंग्लिश का पीरियड था जब म, ब्रिटिश हमारे इंडिया में आकर कॉलोनाइज़ किया था उन्होंने। इससे पहले जो इंडिया का एक रेपुटेशन था पूरा वर्ल्ड में, तो उसके, उसको लेकर पोएट ने इस पोएम को लिखा है। तो चलिए दोस्तों लाइन बाय लाइन इस पोएम को देखते हैं और समझते हैं। My country in thy days of glory past, a beauteous halo circle round thy brow. दोस्तों यहाँ पे पोएट ने इंडिया का वो दौर बताया है जब इंडिया पूरा विश्व में प्रसिद्ध था। पोएट ये बोल रहे हैं कि मेरा कंट्री उस दिन में जब पूरा विश्व में उसका एक प्रसिद्धि था, उसका एक फे-, उसका एक फेमसनेस था, और एक ब्यूटियस हेलो मतलब एक ब्राइट लाइट इंडिया के ब्रो के ऊपर झलकता था, मतलब इंडिया का जो नाम था पूरा, पूरा विश्व में प्रसिद्ध था। And worship as a deity thou wast, और इंडिया को एक गॉडेस की तरह ट्रीट किया होता था पूरा विश्व में, क्योंकि इंडिया का जो गौरव भी इतना प्रसिद्ध था कि इंडिया को एक वर्ष, एक डीटी की तरह, एक गॉडेस की तरह वर्शिप किया जाता था। Where is thy glory, where is the reverence now. Point यहाँ पे क्वेश्चन कर रहे हैं कि वो ग्लोरी, वो रेवरेंस मतलब वो फेमसनेस अभी कहाँ गया, जो इंडिया एक, एक वक्त पूरा विश्व में प्रसिद्ध था, लेकिन अब उसका ये ग्लोरी, ये फेमसनेस कहाँ गया। दोस्तों ये ग्लोरी और फेम-, फेमसनेस जाने का कारण था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का इंडिया, इंडिया में आना और इंडिया का ब्रिटिश के अधीन जाना। इसके लिए इंडिया का जो नाम था वो, जो ग्लोरी था वो धीरे-धीरे ख़त्म हो गया। Thy, uh, eagle pinion is change down at last. और पॉइंट यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि इंडिया का जो, uh, इंडिया का जो ईगल पिनियन था, मतलब एक जो इंडिया जो पिक पर था, इन-, इंडिया का जो एक नाम था वो धीरे-धीरे नीचे आना स्टार्ट हुआ due to English, uh, in India. जब ब्रिटिश ने आकर हमारे ऊपर हुकूमत करना स्टार्ट किया तो धीरे-धीरे इंडिया का जो नाम था वो द-, नीचे आना स्टार्ट हुआ। And grovelling in the low, lowly dust art thou, और इन, अ, जो इंडिया का, इंडिया का जो नाम था वो धीरे-धीरे, अ, ऐसे हो गया कि इंडिया जैसे, इंडिया का नाम जैसे एक, अ, नीचे गिरा हुआ, एक जो डस्ट में गिरा हुआ, इतना नीचे लम गया, इंडिया का नाम पहले की तरह बहुत ही कम हो गया। Thy minstrel hath no wreath to weep for thee. यहाँ पे दोस्तों पोएट उन नेटिव सिंगर्स की बात कर रहे हैं जो पहले इंडिया का नाम करते थे लेकिन अभी वो इंडिया का नाम नहीं करते, क्योंकि इंडिया का कंडीशन ख़राब होने के साथ साथ उनका जो माइंडसेट था वो भी चेंज हो गया। Save the sad story of the misery, वो सिर्फ एक ही काम जानते हैं, इंडिया का सैड स्टोरी को इलेबोरेट करना। इसके अलावा वो इंडिया का जो फेमसनेस था, था उसके ऊपर वो बात ही नहीं करते। Well let me dive into the depth of time, यहाँ पे पोएट ये बोल रहे हैं कि मुझे इंडिया का वो दौर में जाने दो जब इंडिया फेमस था। And bring from out the ages that have rolled, मुझे वो दौर, मुझे अंदर जाके मुझे वो दौर लाने दो, वो दिन लाने दो जब इंडिया रोल था। A small, a few small fragments of this rich sublime, और मुझे वो चीज़ लाने दो, वो जो एक डिस्ट्रॉय सबलाइम के कुछ फ्रेगमेंट्स मुझे लाने दो। Which human eye may never more behold, वो, वो दिन का वो रिसोर्स, वो दिन जब जो आज के लोगों ने नहीं देखा, इंडिया का वो शान आज के लोगों ने नहीं देखा, वो दिन मुझे आज लाने दो। And let me and let the guerdon of my labour be, और मुझे ये हार्डवर्क का रिवार्ड दो जो मैं डिज़र्व करता हूँ। My fallen country one kind wish for thee. Last में दोस्तों पोएट ने अपने इंडिया के लिए ये कहा है कि मेरा पराजित भारत तुम्हारे लिए एक काइंड विश मेरे तरफ से। दोस्तों यहाँ पे इस पोएम का एंड होता है। इस पोएम में बेसिकली पोएट ने इंडिया का वो दौर बताया है और इसको लेकर पोएट ने पोएम को लिखा है। थैंक यू सो मच दोस्तों, आज के लिए इतना ही। गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।